कि अलो कि अलो कि अलो कि अलो कि अलो कि सो वेल और राजिस्थान बोर्ड वालो आज आपका क्लास 12 का इंगलिस का पेपर था उम्मीद तो ऐसी करूँगा कि सब का पेपर बढ़िया मजे में गया होगा और सब लोगों ने एकदम भाई साब फोड के आया होगा ठीक है अभी तक जो मेरे पास में इंफोर्मेशन आई मैं थोड़ा लेट इसलिए कर रहा था क्योंकि मैं आपके पेपर का पूरा एनलेसिस कर रहा था कि भाई साब कैसा कैसा आपका पेपर आया हाड था मौडरेट था क्या था और भी बहुत सारी चीजे थी जिसको देखने के बाद में मैंने सोचा कि जो भी बताऊंगा आपको वो एकदम फाइनल बताऊंगा जिससे आपको हेल्प मिल सके आपके अपकमिंग एक्जाम्स को लेकर राइट सात सात में हम क्या करेंगे कि इनके जो कोस्चन के आंसर्स हैं वो भी मैं आपको करवानी कोसिक करूंगा ताकि आप लोगों को आंसर्स वगेरा सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाए कोस्ट्चन एंड आंसर्स बोथ आपको देखने को मिल जाए Bengal जिससे ये आपका English Compulsory का आज पेपर था, सबसे पहले तो comment box और chat comment box में मुझे बताओ, कि आप लोगों का actual paper गया कैसा, अच्छा गया, बुरा गया, क्या लगता है, कि paper में कहां कमी रहे गई, कुछ कमी तो नहीं रहे गई, या फिर कुछ ऐसी चीज़े तो नहीं हो गई, जो आप करना चाह रहे थे, बढ़ जल्दबाजी के चक्कर में नहीं हुई, उसके बाद में मैं थोड़ा सा फिर आपको, answers answers बताना शुरू करूँगा, ठीक है, रोईत गौर बोल रहे हैं, बेकार गया, और फास्ट बताओ, अर्चना जी, थोड़ा सा मुझे समझ दीजे, इतना भी जल्दबाजी क्या है, आपने साल बर उस चीज़ के लिए, डेडिकेशन से टाइम दिया है, लेकिन आप थोड़ी सी चीज़ों के लिए, अगर जल्दबाजी करोगे, तो आप बहुत कुछ चीज़ें मिस कर दोगे, ठीक है, जल्दबाजी के चक्कर में नहीं, थोड़ा इत्मिरान से, आपने उसके लिए साल बर प्रिपरेशन की थी, ठीक है, थोड़ा सा आपको उसके बारे में जानना चाहिए, थोड़ा सा उसके बारे में समझना चाहिए, और भी लोगों की प्रतिकरी आएं, तो आपको नेक्स्ट पेपर के लिए उससे help होती है, हम तो क्या है, हम तो करवा के निकल जाएंगे, लेकिन दिक्कत यहाँ पर यह होगी, क्या आप लोगों को आधी चीज़े समझ में आएगी, आधी चीज़े नहीं समझ में आएगी, ठीक है, इसलिए मैं आप लोगों से बात करते करते, आपका ओपिनियन जाने के, हम नेक्स्ट पेपर के उसकी साफ से तयारी करें और करवाएं, उसके लिए मैं यह सब चीज़े थोड़ा सा टाइम लेते हैं, ठीक है, अमन मित्तर बोल रहे हैं, कि बहुत अच्छा गया सर जी, रोईद गौर बोल रहे हैं, सर आप बताओ, मैंने जहां तक के पेपर एनलेसिस किया, आपका इंगलिस कंपल सरी का, तो पेपर जो था आपका, वो जहां तक के, अभी जिन जिन बत्चों से, मैंने 5-10 बत्चों से जिन से बात की, उनका ये कहना था कि पेपर मॉडरेट था, इजी था, सिलेबस के अंदर से ही बना था, आउट अप सिलेबस कुछ भी नहीं बना था, और जो चीजे थी कि, रिसेंट टॉपिक्स को, जादा इस चीज में हाईलाइट किया गया था, ये most of the student है, उनका कहना था, आज के पेपर को देखके, आप लोगों क्या लगता है, वो मुझे बताओ, फिर मैं आपका solutions वगेरा करवाता हूँ, ठीक है, अगर इसमें basic देखें, तो ये 3 गंटे का आपका समय दिया गया था, इसमें, ठीक है, जनरल इस्ट्रक्शन टूदी एक्जामिन, और यहाँ पे आपको पूरा जो, इजी ही था, अब section A में आपका था, question 1 जो था, आपका read the following passage, carefully and answer the question that follow, है, बहुत अच्छा गया, only bet जो बोल रहा है, यह थोड़े से उदास लग रहे है, साइद इन का उतना better नहीं गया है, बट कोई ना, आप next paper में इसके लिए better तैयारी कर लेना, ठीक है, यह paragraph वाला आपका section था, इसमें भी मैं आपको solve करवाता हूँ, बाकि और भी हम थोड़ा सा analysis कर लेते हैं, इस चीज को लेकर, second paragraph थोड़ा सा बड़ा था, लेकिन अगर आप देखोगे, तो यह जो है आपका, इजी इजी questions से, आपको paragraph के अंदर, या अगर इसके आपने basic research की होगी, तो आपकी इसको answers मिल जाने चाहिए थे, हम थोड़े से, अब last वाले questions के तरब भी चलते हैं, section C वगेरा, फिर हम पूरा बारी से करवाते हैं, section C में आपका था, जो कि grammar section था, right, grammar section में आप लोगों की बहुत सारी mistakes होती है, मैं कोशिस करूँगा कि पहले आपका grammar section ही correct करवा दू, उसके बाद में अपन फिर उपर नीचे देखते हैं, ठीक है, और grammar section के बाद में क्या था आपका, section D में फिर आपका वोई जो था, passage पढ़ना था, passage वगेरा पढ़के, आप लोगों को यहाँ पे लिखना था, तो यह वाला तो बहुत easy concept था, मुझे पता है तुमने करा होगा, हम थोड़ा सा और देख लेते हैं, कि क्या actual चीजे hard थी, जहां तक मुझे लग रहा था कि hard कुछ ज़्यादा था नहीं, अगर आपने किये होगे, तो आप लोगों को पता था, अब यह जो था आपका answer the following question in 20 to 30 word, वाई डू दी ट्री अपियर इस्प्रिंग्स, ठीक है, यह कुछ questions आपके दिये होए थे, और क्या था, how does Mr. Lamp try to overcome his feeling of loneliness, ठीक है, यह था, मैं थोड़ा सा आपका यह देख रहा हूँ, long type के questions का हमारे पास में उसको भी करने कोशिश करता हूँ, ठीक है, तो सबसे पहले आप comment करके यह बताओ, कि बाकी सब आप लोगों का ठीक है, बाकी सब लोगों का ठीक है, जो questions यहाँ पर दिये गए थे, आप लोगों ने किये न, अगर किये हो, तो बिल्कुल एक बार आप लोग लाइक कर दिजे, और फिर अपन जो है, यह से, अपना जो है, स्टार्ट करते हैं, ठीक है, मैं बाकी और camera वगेरा की जो settings है हमारी, वो भी मैं आच्ची करने की कोशिश करता हूँ, कि आपको थोड़ा better quality दिख जाए, तो बाकी सब आपका अच्छा गया होगा, मुझे उम्मीद है, और अब जो है, हम लोग आपके questions करवाना शुरू करते हैं, बहुत सारे लोग मिरों को बोल रहे थे कि सर, हमारा grammar section में बहुत mistake हुआ है, आप question 6 grammar section से हमारा start करवाओ, फिर बाकी हम उपर नीचे करते हैं, तो मैं grammar section से start करवाता हूँ, फिर आपन उपर नीचे का paragraph वाला करेंगे, ये आपका छटवा number का section सीथा, सबसे जादा जो आप लोगों का गलतिया हुई थी, वो grammar section में हुई थी, इसमें था आपका पहले grammar section देख लो, फिर आपन उपर का देखते हैं, जॉइन दी following sentence, यूजिंग दी वर्ड गिवेन इंदे ब्रेकेट्स, आपको यहाँ पर कुछ वर्ड दिये गए थे, ब्रेकेट्स के अंदर उनको करके आना था, पहला था आपका किसोर, एक मिनट मुझे थोड़ा सा यहाँ पर clarity का issue आ रहा है, right, मैं थोड़ा सा score देख लेता हूँ, किसोर, ओके, बाकी मैं comment भी आप लोगों के पीछे-पीछे पढ़ रहा हूँ, आप लोगों को tension नहीं लेना है, मनोहरी, मनोहरी, खिलारे बोल रहा है, सर, पेपर बहुत अच्छा था, ठीक है, पेपर बहुत अच्छा था, वो तो मुझे ही पता है, कि आप लोगों का moderate, moderate था, ज़्यादा यहाँ पे hard वगेरा नहीं था, अगर आपने पढ़ाई बेटर तरीके से की होगी, तो आप लोगों का गया होगा, तो यहाँ पे आपका पहला जो question था, कि सोर बुलिट अन्यू हाउस, ठीक है, यह आपका था, यह यूस्ट, यह यूस्ट मार्बल, टाइल्स इन इट, तो आपको यहाँ पे वेर लगाना था, तो अब यह जो question का answer, आपको वेर लगाने के बाद में कुछ कैसा हो जाता, मैं तुम्हें बता दू, कि यहाँ पे आपका पहला था, जिसमें आपको वेर लगाना, जिसमें हो जाता कि, किसोर built a new house, where he used marble, tiles in it, तो ऐसा आपका कुछ बन जाता, कि किसोर built a new house, और new house के बाद में जो आपको है, वेर लगा देना था, वेर के बाद में आपको he used, marble in it, तो ऐसा कुछ आपका यह sentence बन जाता, मतलब house के सामने, शिरिफ आपको वेर लगाना था, जिससे आप लोगों का यह question का answer, बन जाता, मैं section C पहले करवा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ अगर आप वेर लगा के as a tease लगा देते, तो आपका यह वाला पूरा बन जाता, next था आपका question, छटवा का second, manisa thought English, ठीक है, अगर मैं पढ़ने में थोड़ा सा mistake कर रहा हूँ, तो समझे लो, क्योंकि यहाँ पर जो screen में मुझे दिख रहा है, यह थोड़ा सा blur image आप लोगों की आई है, जिस बच्चे ने मुझे भेजी थी, photo उसने थोड़ा सा blur यहाँ पर image दी है, तो मुझे देखने में थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत जा रही है, तो यहाँ पर आप लोगों को who लगाना था, तो इसका जो sentence वो who लगाने के बाद में कैसा बनता, वो भी मैं आप लोगों को बता दूँ, राजेस कुमार बोल रहे हैं सर, question bank से आया है या नहीं, तो देखो question bank से आपके most of the questions जो आते हैं, वो questions आपको question bank के idea देने के लिए होते हैं, ठीक हैं, लेकिन अगर आप देखोगे, तो वो जो questions होते हैं, वो questions को थोड़ा घुमा फिरा के आपको दिया जाता है, अब next आपका manisa thought English, अब इसमें आपको डबलो एचो लगाना था, तो आपको डबलो एचो लगाने के बाद में क्या हो जाता, manisa, manisa जो आपका लिखा हुआ था, manisa के जगा में, आपको manisa के बाद में आपको डबलो एचो लगा देते, जिसमें क्या होता, manisa who was a good teacher, thought English, तो आपको manisa के सामने डबलो एचो लगा देना था, manisa who, और वहाँ पर आपका लिखा था, was a good teacher, thought English, तो इस टाइप का आपका कुछ ये sentence बन जाता, answers लिखने के बाद में, ठीक है, सेवन्त नंबर का question था, आपका grammar section में पहले करवा रहा हूं, जिसमें जिसमें था आपका, combine each set of sentence, into one sentence, as directed, आप इसमें पहला था, आपका, लेंचोर रोट अलेटर, तो गोड, आप आपको, he wanted, गोड, to help him, use आपको, इन्फेंटिव, एक मिनट में और देख लेता हूं, यह questions क्या था, आपका, छटवा नंबर का, जो question है, लेंचोर रोट अलेटर तु गोड, he wanted, go to, help him, use इन्फेंटिव, तो इसमें आपको, यह करना था, ठीक है, तो इसका जब, आप answers लिखते, साथवा नंबर का, जो था आपका, combine each set of sentence, तो इसका answer, कुछ इस टाइप का, आपका हो जाता, ब्याकि आपने, जैसा जैसा लिखे हो, वैसा वैसा, आपको यहाँ पे, पीछे पीछे, देखते जाना है, क्या आपने सहीं किये हो, या नहीं कियो हो, बाकी मैं अपने तरब से करने के लिए बोल रहा हूँ, तो आपको इसमें यह हो जाता, लेंचोर रोट आल लेटर, टू गोड, वांटिंग गोड टू, हैल्प हीम, ठीक है, ऐसा आपको लिखना था, वाले जो आपका था, उसमें आपको लिख देना था, कि लेंचोर रोट आल लेटर टू गोड, वांटिंग गोड टू हैल्प हीम, ठीक है, सेकेंड था आपका, उसा वर्क वेरी हार्ड, सी स्टूड फर्स्ट इन क्लास, मेक आप कमपाउउट सेंटेंस, ठीक है, आप इसको आपको कमपाउउट सेंटेंस बनाना था, उसा वर्क वेरी हार्ड, सी स्टूड फर्स्ट इन क्लास, जब इसको आप अगर कर देते, तो कोश्चन आपका कुछ इस टाइप का बन जाता, कि उसा वर्क वेरी हार्ड, and stood first in class तो आपका compound sentence जब आप बनाते तो ऐसा बनता हो कि उसा worked very hard and stood stood first in class तो आपने अगर ऐसा लिखे हो दिन आपका यहाँ पे भाई साब एक mark जो पक्का है वो हो जाता next question था आपका और देख लेते हैं आठवा था जिसमें था आठवा question में क्या था fill in the blanks था था ठीक है बाकी मैं उपर नीचे भी करवा रहा हूँ पहले मैं grammar section की बात कर रहा हूँ क्योंकि grammar section में बहुत सारी लोगों ने mistakes की होती है grammar section में था fill in the blanks by choosing the appropriate pharsal verb given in the brackets right अब इसमें था आपका पहला the genie dash दिया होता all his mothers order without a question तो यहाँ पे आपका था carried carried out या carried up तो यहाँ पे दोनों में से आपको कोई एक लगाना था the genie dash दिया था all his mothers order without a question और आपका carried out और carried up तो अगर इसका आप answer लिखोगे तो इसका answer कुछ इस टाइप से हो जाता आपको लिखना क्या था कि दा जेनी carried out ठीक है तो आपको यहाँ पे पहले carried out जो आपका दिया हुआ था वो लगा के आपको लिखना था ठीक है carried up नहीं carried out यह आपको लगाना था second था आपका second question था second question में देख लेता हूँ ठीक है यह question number 8 का आपका second में बता रहा हूँ बाकी हम लोग उपर नीचे भी करेंगे grammar section पहले में निप्टा देता हूँ second था आपका the wanted criminal managed to dash दिया हुआ है from the police अब यहाँ पे दिया था get along या get away ठीक है तो the wanted criminal managed to dash दिया है from the police अब यहाँ पे आपका get along दिया है और get away दिया है अब दोनों में से आपको कोई एक choose करना था और लिखना था तो इसका जब आप अगर answer लिखते हैं तो यह क्या होता कि the wanted criminal managed to get away ठीक है तो आपको यहाँ पे get away from the police लिखना था तो आपने अगर यह वाला टिककर क्या है हो get away वाला तो आपका यह next है next सही है मतलब कि the jenie वाले में आपको carry it out करना था और the wanted criminal managed to वाले में आपको get away करना था तो यह आपका कुछ इस टाइप से right answer इसका हो जाता नौवा आपका दिया था fill in the blanks by choosing the correct choosing the correct क्या था नौवा नमबर का question एक मिनट नौवा question नौवा साथवा आठवा नौवा fill in the blanks by choosing the correct conjunctions given in the brackets पहला था आपका अर्पित dash अर्चना jointly scored the top marks ठीक है वहाँ पे आपका दिया था end और so दिया था ठीक है अब यहाँ पे आपको end और so में choose करना था कि अर्पित dash अर्चना jointly scored the top marks अब यहाँ पे आपका end और so दिया था तो इसमें आपको क्या लगाना था इसमें आपको जो नौवा नंबर का था उसमें आपका लगाना था अरपित एंड आ जाता तो यहाँ पे जो है अरपित एंड अर्चना हो जाता ठीक है अगर आपने यहाँ पे एंड एंड लिखा है तो आपका हो जाएगा अरपित एंड आपको कुछ इस टाइप से इसमें लिखना था नौवे नंबर का कोस्चन सेकेंड था आपका इस रिकोडर रिकोडर आस्क मी डेस आई वास कमफटेबल अब यहां पर आपका दिया था डेट दिया था और इफ दिया था दिया था इस आपको पता होगा तर रिकोडर आस्क मी इसका जो यह आँसर हो जाता ठीक है बाकी आप लोगों उन्हें को भी देखते देखते चलना है कि क्या मैं जो करवा रहा हूं आपने वैसा लिखे हो या कहीं पर आपने मिस्टेक्स कर दी है तो थोड़ा थोड़ा आपको यह भी बताते चलना है आप मैंने तो अपने तरब से कोशिश की है कि आपको बताता चलू ठीक है विशाल मीना बोल रहा है यस सर फारसल वाले कोश्चन सिंपल थे मैं टेंट का हूँ मुझे आते थे यह अच्छा यह तो टेंट वाले बताओ टोईल्ट वाले का कर रहे हैं ठीक है अर्चना लावर्त देट बोल रहे हैं ये मैं पीछे-पीछे आपके questions नहीं करवा रहा हूँ अर्चना लावर्त बोल रहे हैं इफ नहीं है तो इसमें क्या आएगा तो इसमें इफ आएगा ना इफ आई वास comfortable कि देट आई वास comfortable आएगा next जो question है आपका question number 10 ठीक है question number 10 में क्या था आपका rewrite the following passage carefully and answer the questions that follow ठीक है तो यह आपका section D में दिया था इसमें आपको passage दिया था उस passage के आधार पे आप लोगों कुछ questions के answers निकालने थे राइट यहाँ पे कुछ question था पहला था आपका days put it held me और कि एक मिनट question number 10 वा question number 10 वा था आपका डेस बट इट हेल्ड मी फार्मिली इफ रेफर्स टू चार ओप्शन थे आपका strongly, second था आपका hardly, c था आपका टेरर और d था आपका इंस्ट्रक्टर तो इस वाले questions में आप लोगों ने क्या लिखे ते में को comment box में बताना है बाकी फिर मैं बताता हूं ये जो question ने question number 10 वा खालिस्तान जो दिया है हाँ अगर मैं थोड़ा बहुत कहीं पर correct हो गया ये मनलब मैंने अगर correct नहीं बताया थोड़ा से mistakes भी हो गई तो आप मुझे correct कर सकते हो अगर मेरे से mistakes हो रही है तो आप भी पता सकते हो अगर थोड़ी बहुत मेरे को गलती नेक्स्ट है आपका but it held me firmly it refers to strongly आएगा hardly आएगा टेरर आएगा या फिर instructor आएगा आप लोगों क्या लगता है सीतर आम बर्मा बोल रहे हैं डी आएगा instructor ठीक है और हरियोम सुकला भी बोल रहे हैं डी आएगा तो आपको बताना है कि इसमें A आएगा B आएगा C आएगा D आएगा और आप लोगों ने क्या लिखे हैं कि इट रेफर टू किसको रेफर क्या टेरर को स्ट्रक्टर हार्ड ली यह स्ट्रॉंग ली मल्या मलाई जेन बोल रहे हैं टेरर आएगा सीतल जानगीर बोल रहे हैं डी ठीक है तो जो फर्स्ट वाला जो आपका कोस्चन है इसमें मैं यहां से देख लेता हूँ एक बार और कि रेफर किसको किया था उसने हार्ड ली इसमें कई जो समझते हैं उनको लगता है टेरर है और कई लोग जो समझ रहे हैं उन्हें लग रहा है कि यह इसमें इंस्ट्रेक्टर है लेकिन एक्च्वल इसका आंसर आप लोग बताओ कि आपको क्या लग रहा है था कि आपने क्या लिख क्या है और वो होना ही चाहिए था उसमें हाँ, क्योंकि मैंने जो देखा था उसमें वहाँ पे मैंने जो अब इसको मिलाये था तो उसमें था कि terror आता, terror but it held me formally it referred to, ठीक है इसमें जो है आपका करेक्टली अगर आना चाहिए तो वो आपका terror आना चाहिए इंस्ट्रक्टर नहीं होना चाहिए आप लोग जब पढ़ते हो ना तो थोड़ा सा आपको समझने में अगर questions difficult जा रहा है तो आप लिखके वो आ जाते हो क्योंकि अगर वो correct वहाँ पे जो जरूरी नहीं है कि आपका paragraph में जो later वहाँ पे दिया उसके line अगर match हो रही है तो हो कभी कभी क्या होता है कि meaning इसका दूसरा होता है और आपको समझ में नहीं आता है ठीक है इसका लेकिन actual answers terror ही आना चाहिए terror but it held me firmly it referred to ठीक है next question है आपका the narrator begin to practice for days दिया हुआ है days a week क्योंकि यह जो question है उसमें कई लोग बोल रहे है b c वो नहीं है मैं बता रहूं आपको terror but it held me firmly it referred to आप अगर questions को समझ के पढ़ोगे ना देन आपको थोड़ा easy होगा राइट तो आप लोग ना questions अब यहां पे मैं बता रहूं आप confused इसलिए यहां पे हुए होगे क्योंकि एक जो line यहां पे दी हुई थी ठीक है यहां पे मेरे में तो यहां पे आपका था क्या I decide to get an instructor and learn to swim I want to pull and practice five days a week ठीक है तो यह वाला question का तो answer आपको बता होगा I want to pull and practice five days a week अब second जो question यहां पे पूछा गया था कि the narrator begin are to been to practice four days a week तो यहां का answer आपको तो easily मिल जाएगा कि इसका तो आपका five ही आना चाहिए जो बी नंबर का है five days week में वो जो है आपका क्या करता था practice करता था ठीक है और जो पहला वाला question था वो जो question में आप लोगों को समझने में क्या होगा गलती होगी कि I decide to get an instructor उसने decide किया था कि वो जो है है सीतल जांगीर बोल रहे है राइट तो आपने five किया होगा तो आपका सही आना चाहिए ठीक है क्योंकि देखो पेसेज में आपका the other end of the rope tied to the swimmer's belt was held by instructor पुले फियर और आफरेंट तो इसका आपको अंसर बताना है third वाले का आपने क्या लिखे हो the other end of the rope tied to the swimmer its belt was held by instructor पुले फियर आफरेंट स्रवन इंडिया बोल रहा है right हाँ अगर five लिखे हो तो आपका right ही होगा मुझे पता है आर भी साउ सॉंग बोल रहा है B है सर पुले और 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 बता मुझे कोई और और भी अगर कोई किसी के पास में suggestion हो तो बता सकता है इनका तो B था इंस्ट्रक्टर वाले में कोई कोई कंफ्यूज है क्या इतने लोग जो देख रहा है क्या आप इंस्ट्रक्टर वाले में कंफ्यूज हो हाँ इसका जो राइट आंसर वो होगा वो होगा कि the other end of the rope tied to the swimmer's belt was held by instructor आपका इसका आना चाहिए ठीक है और वो इंस्ट्रक्टर आपका इसका राइट आंसर आएगा इसका जो राइट आंसर वो इंस्ट्रक्टर होता फोर्थ आपका how long did the narrator take a seed his fair आप यहाँ पे था आपका कि how long did the narrator take to seed his fair पांच दिन था आपका एक सप्ता था तीन महीने थे या एक साल था 5 days, week, 3 months और 1 year तो आपको इसका बताना है आपने इसका क्या लिखा था 5 days, week, 3 months या 1 year RS भी बोल रहे हैं, 3 months, agricultural star girl बोल रहे हैं, C, 3 months, ठीक है, 4 का 3, हाँ तो इसका जो आपका, C ही आता, जो था 3 months, how long did the narrator take a seed his fair, 3 months, next question था आपका पाचवा नंबर का question दिया हुआ था The word end in the passage means, the word end in the passage means, पहला है आपका, a final part of something, second है आपका end, और third है आपका more, और D है आपका nothing, तो इसमें आपका क्या लिखा था आपने, The word end in the passage means, a final part of something, B end, और C more, और D है आपका nothing, तो इसमें आपको क्या लगता है, क्या आना चाहिए था इसका और आप लोगों ने क्या लिखा है सीतराम बर्मा बोल रहे है, B, मंदीप सिंग बोल रहे है, A, a final part of something, ठीक है, हाँ, सीवम इंडिया बोल रहे है, हम सर मेंने भी A किया है, इसका जो right answer है वो है, the word end in the passage means, तो जो इनका कहना था, कि ये जो word दिया गया है, जो end है, end का मतलब समाप्त होता है, और जो in the passage means, तो इस passage में उसका क्या मतलब दिया गया है, end जो सब्दे उसका इस passage में क्या दिया गया है, मतलब क्या दिया गया है, तो इसमें क्या end का end रहेगा, ठीक है, या more रहेगा, या nothing रहेगा, तो ये बहुत simple question था, कि a final part of something, the word end in the passage means a final part of something, ये अगर आपने किया होगा, then यहाँ प और और जो sections वाले question से वो भी थोड़ा-थोड़ा मैं करवा देता हूँ, जिससे आपको फाइदा हो, दसवा के बाद में आपका ये था छटवा, the opposite word in the meaning of exhale is, exhale is, तो यहाँ पे intake, inbuilt, inward, या inhale, the opposite word in the meaning of exhale, exhale, ठीक है, exhale हो गया, तो इसका क्या आएगा, in take आजाएगा, inbuilt आजाएगा, in word आजाएगा, inhale आजाएगा, तो यह बहुत simple सा word था, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों नहीं किया होगा, the opposite word in the meaning of exhale is, exhale, exhale, ठीक है, exhale जो होता है हमारे उसमें हम छोड़ देते हैं, ठीक है, inhale, तो हम जो inhale कर रहे हैं, तो इसमें जो exhale होगा मतलब छोड़ दिया, तो inhale आपका D वाला जो right है, वो answer आजाएगा, आपका inhale, ठीक है, हम बोलते हैं, inhale करो, exhale करो, तो वही इसका right answer है, D, inhale, और मुझे उम्मीद है कि तुमने inhale तो किया होगा, मनोवर किनारी बोल रहे हैं, D होगा, D हाँ right है, आपका word of knowledge वाले भी जो आप रहे हो, इनका भी right है, आप लोगों का right है, जिनोंने inhale किया है, उनका सबका यहाँ पर right है, ठीक है, बाकी नए हो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा, साथ में ये बताओ कि अभी जो next paper है, आपका उसकी तयारी किसी साब से चल रही थी आपकी, क्या तयारी में क हुआ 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 है, बाकी ये जो questions है, ये आपके हो गए होंगे, और भी जो questions है, आपका ग्यारवा answer, any of the following question in about 60 words, what thing did he little friends notice in the school, offer an order from Berlin, और भी यहाँ पर जो बहुत सारी questions है, इन questions के जो answer है, इसको मैं directly आप आपको सीधे वहाँ पर कहाँ पर, जो हमारा telegram है, और जो हमारा, sorry, what's up है, वहाँ पर मैं आपको provide करवा दूँगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हो, बाकी मैं चीजें और तुम्हें बताओं, तो अभी अगर आपका जैसे, आज 12th का exam था, 12th के बाद में, exam के बाद मे जो राजिस्थान के अंदर में है, जैसे की, LP University हो गई, या फिर आपकी मनिपाल University हो गई, या फिर आपकी चंडिगर University हो गई, या फिर आपकी अमरिता University, या फिर UPS University, इनमें से कोई सी भी University अगर आपकी है, और आप, मतलब आपका dream है इसमें पढ़ने का, और कुछ जो क्या कर सकते हो कि जो link आपको description और आपके जो chat comment box में दिख रही है, वहाँ से जाके अभी आप apply करते हैं देन, आपको 100% scholarship मिलेगी, और उसकी help से आपकी पढ़ाई और भी ज़्यादा easy हो सकती है, आने वाले समय में University level की, तो जाके आप apply कर सकते हो, बाकि जो इनके questions हैं क्योंकि इतने सारे questions करवाने में थोड़ा सा हमें भी time लगता है, बाकी फिलारिकल सरी इतना था, देखते हैं आगे क्या करना है, क्या नहीं